हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे नए वीडियो में फिर से स्वागत है। इस वीडियो में जैसा कि आपने टॉपिक देखा होगा, ब्रांड वर्सेस नॉन ब्रांड। तो जैसा कि आप जानते हैं कि hardware में, डोर फिटिंग्स में या hardware आइटम्स में डोर फिटिंग एंड एक्सेसरीज़ और ग्लास फिटिंग और window फिटिंग और बहुत सारी जो hardware इंडस्ट्री से रिलेटेड प्रोडक्ट्स होते हैं, उसमें बहुत ही ज़्यादा Non Branded प्रोडक्ट्स भी चलते हैं। Branded तो चलते ही चलते हैं और उसमें Non Branded प्रोडक्ट्स चलते हैं। तो इस वीडियो में आइए हम जानेंगे कि ब्रांड वर्सेस नॉन ब्रांड में डिफरेंस क्या होता है, ब्रांड वर्सेस नॉन ब्रांड क्या होता है, नॉन ब्रांड क्या होता है, इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है। तो बेसिक इस वीडियो का टॉपिक यही है, इस इसमें डिस्कस करने का मीनिंग यही है कि आपको Branded प्रोडक्ट यूज़ करना चाहिए कंस्ट्रक्शन में या Non Branded प्रोडक्ट्स यूज़ करना चाहिए। तो चलिए आगे समझते हैं कि ब्रांड होता क्या है। ब्रांड बेसिकली एक ऐसा नाम होता है जो कि पब्लिक प्रेजेंस उसका बहुत अच्छा होता है और रिटेंशन उसकी बहुत ज़्यादा होती है। ब्रांड होता क्या है उसको स्टेप बाय स्टेप मैं बताता हूँ। फर्स्ट स्टेप उसमें यह होता है कि आप गवर्नमेंट ऑफ India से इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के अकॉर्डिंग आप गवर्नमेंट ऑफ India से रजिस्ट्रेशन ले लेते हैं कि इस पर्टिकुलर नाम का मेरे को ब्रांडिंग चाहिए, मेरे को ट्रेड मार्क रजिस्ट्रेशन चाहिए। तो आप वो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के अकॉर्डिंग आप उस चीज़ को आ, हासिल कर लेते हैं। फिर उसके बाद से उस प्रोडक्ट के लिए या उस सर्विस के लिए उसके नाम का एडवर्टाइजमेंट कराते हैं। एडवर्टाइजमेंट का बहुत सारा मीडियम है, जैसे कि बैनर्स लगाना, लोगो बनाना और टीवी के थ्रू या डिजिटल मीडियम के थ्रू, बहुत सारे मीडियम्स हैं, या प्रिंट मीडिया के थ्रू आप एडवर्टाइजमेंट करना शुरू कर देते हैं। या आप ऐसा करते हैं कि अपने प्रोडक्ट को या सर्विसेज को इतना बेस्ट क्वालिटी का प्रोवाइड करते हैं कस्टमर को, अपने टारगेट ऑडियंस को, कि धीरे-धीरे माउथ पब्लिसिटी से ही उसका बहुत ज़्यादा ब्रांड बिल्डिंग शुरू हो जाता है और लोग उस, उस प्रोडक्ट को उसके कलर से, उसके फॉन्ट से, उसके नाम से, उसके प्रोडक्ट के डिज़ाइनिंग से रिकग्नाइज करने लगते हैं, मतलब समझने लगते हैं। ये स्टेप शुरू होता है ब्रांड बिल्डिंग का। बहुत टाइम गुजर जाने के बाद से एक ट्रस्ट बिल्ड हो जाता है, एक ऑडियंस का, टारगेट ऑडियंस का, टारगेट कस्टमर का एक ट्रस्ट बिल्ड हो जाता है, तो वो ब्रांड धीरे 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 बड़ा होने लगता है। जैसे आप एग्जाम्पल ऐसा समझ सकते हैं कि टाटा कंपनी का, टाटा कंपनी शुरू में जिस तरह से उसने शुरू किया होगा, तो पहले जो रजिस्ट्रेशन कराया, जो चीज़ें की, उसके बाद से जो वो काम करने लगा, जो पब्लिक के दिमाग में अपना इमेज क्रिएट करने लगा, कस्टमर के दिमाग में जो प्रेजेंस क्रिएट होने लगा, उससे उसकी ब्रांड बिल्डिंग होने लगी। मतलब ब्रांड बिल्डिंग सर्विसेज से एसोसिएटेड होता है, मतलब जो प्रोडक्ट आप देते हैं या जो सर्विसेज आप देते हैं वो अच्छा देते हैं, बुरा देते हैं या बहुत ही सुपर क्वालिटी का देते हैं, उसके अकॉर्डिंग ये डिपेंड करता है कि ब्रांड बिल्डिंग बनती चली जाती है, ब्रांड बिल्डिंग होती चली जाती है।
तो आइए इसको को रिलेट कैसे करते हैं कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में कि ब्रांड वर्सेस Non brand. अब आपको कभी याद होगा कि आप अगर घर का कंस्ट्रक्शन करा रहे हैं, किसी भी तरह का कंस्ट्रक्शन चल रहा है, उसमें अगर आपको नेल्स की रिक्वायरमेंट हो, मतलब कील की रिक्वायरमेंट हो या आपको स्क्रू की रिक्वायरमेंट हो, तो आपको हार्डली याद होगा कि किसी ब्रांड का आपने स्क्रू लिया होगा। जो जो लोग इस बिजनेस में हैं, जो इसका कारोबार करते हैं, hardware का बिजनेस करते हैं या hardware से रिलेटेड कोई भी काम करते हैं, तो उनको पता है कि कौन-कौन सी कंपनियां होती हैं। आम पब्लिक को, आम जनता को स्क्रू के कंपनी के बारे में हार्डली पता होगा, लेकिन जो बाकी प्रोडक्ट्स हैं, जैसे लॉक्स किस कंपनी का आता है, डोर क्लोजर किस कंपनी का आता है या प्लाईवुड किस कंपनी का आता है, ये थोड़ा बड़ा प्रोडक्ट है, इसमें टेक्निकल रिक्वायरमेंट्स ज़्यादा होती है और इस, इस पे बहुत ज़्यादा ड्यूरेबिलिटी और ट्रस्ट की रिक्वायरमेंट होती है। तो इसलिए इन सारे प्रोडक्ट्स के ब्रांड बहुत एस्टेब्लिश्ड हैं और इसका रिकॉग्निशन करना, मतलब इसमें ब्रांड को सर्च करना पब्लिक के लिए एक नॉर्मल बात है कि पब्लिक चाहती है कि इन सारे प्रोडक्ट्स को Branded प्रोडक्ट्स ही अपने घर में हम यूज़ करें, या अगर बजट उसका कम है तो सेकेंड ऑप्शन जाते हैं Non branded. अब है क्या कि जो कंपनी बहुत साल से मेहनत करके एक ब्रांड को एस्टेब्लिश की है, मार्केट में एक उसका ट्रस्ट बिल्ड हो गया, एक एक इमेज क्रिएट हो गया, एक अच्छा इमेज क्रिएट हो गया, तो उसमें कंपनी कभी-कभी कुछ गलती भी करना शुरू कर देती है। जैसे कि उसका ब्रांड बन गया है, चार प्रोडक्ट उसके बिक रहे हैं, उसमें वो एक प्रोडक्ट ऐसा निकालेगा जो कि वो लोकल प्रोडक्ट के बराबर ही होगा, लोकल प्रोडक्ट के जैसा ही होगा, और लेकिन उसमें उसका नाम प्रिंटेड होगा और उस पैकेजिंग में आएगा वो, तो पब्लिक समझेगी, पब्लिक को ऐसा फील होता है कि वो प्रोडक्ट बेटर है क्योंकि उस, उस पर्टिकुलर ब्रांड का बहुत अच्छा इमेज मार्केट में बना हुआ है, लोगों के बीच बहुत अच्छा इमेज बना हुआ है। लेकिन अदर इंडस्ट्री के ही तरह कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में Branded और Non branded दोनों प्रोडक्ट बहुत चलते हैं। जैसा कि ज़्यादा पॉपुलेशन वैल्यू फॉर मनी का प्रोडक्ट्स खोजती है, लेकिन कहीं-कहीं पे जहाँ पे टेक्निकल रिक्वायरमेंट्स चाहिए होती है, जहाँ पे उसको ट्रस्ट चाहिए होता है, जैसे हाउस सिक्योरिटी में, जैसे डोर लॉक्स में पब्लिक ज़्यादा कोशिश करती है कि Branded प्रोडक्ट्स लगा पाए, जहाँ वो अफोर्ड नहीं कर पाती पब्लिक, जो जनता, जो पर्टिकुलर कस्टमर अफोर्ड नहीं कर पाता है, तो वो सेकंड चॉइस के पास, सेकंड चॉइस खोजता है Non branded products. तो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में आप अगर Branded प्रोडक्ट्स देख रहे हैं तो अच्छी बात है, अगर आपका पॉकेट अलाउ कर रहा है तो अच्छी बात है।
Non branded products equally market में अवेलेबल हैं, जो कि सेम क्वालिटी या बेटर क्वालिटी के अवेलेबल्स होते हैं और Non Branded products आपको सस्ते रेट में अच्छे क्वालिटी में भी मिल जाएगा। लेकिन वहाँ पे थोड़ा सा आपको रिसर्च करने की ज़रूरत पड़ेगी, थोड़ा सा आपको मेहनत करने की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जो कि ब्रांड में आते हैं और वो Non Branded से उनकी क्वालिटी ख़राब होती है। जैसे कि आजकल एक, इसको स्कैम तो नहीं बोलेंगे, लेकिन इसको ट्रिक बोला जा सकता है कि आपने सुना होगा टेलीस्कोपिक चैनल, जो कि ड्रॉर चैनल भी जिसको बोलते हैं, वो India में प्रोड्यूस ही नहीं होता है। जहाँ तक मेरी जानकारी है वो India में प्रोड्यूस ही नहीं होता है, या कुछ कंपनियाँ प्रोड्यूस करती होंगी कि ज़्यादातर कंपनियाँ चाइना से इंपोर्ट करती हैं, वो Branded कंपनियाँ हो या लोकल Non Branded कंपनियाँ हो, जो इंपोर्ट करते हैं Branded कंपनियाँ अपने कंपनी का लोगो उस पर प्रिंट करा देते हैं, स्टैंपिंग लगवा देते हैं। Non Branded कंपनियाँ कोई भी एक्स वाई जेड के नाम से उस पर वो पैकिंग आ जाती है। वहाँ पे आप देखें कि जो Branded कंपनियाँ हैं उसी प्रोडक्ट को अपने नाम का सिर्फ फ़ायदा लेने के लिए उस प्रोडक्ट को डबल और ट्रिपल रेट में बेचती हैं। Non Branded कंपनियाँ सेम क्वालिटी को, सेम प्रोडक्ट को आधे दाम पे बेचती हैं। तो वहाँ पे किसका नुकसान है? वहाँ पे आम जनता का नुकसान है। वो सिर्फ नाम के पीछे भागती है। जो लोग ब्रांड अफोर्ड कर सकते हैं उनके लिए तो कोई बात नहीं, उनके लिए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जिस कस्टमर को, जिस क्लाइंट को, जिनको, जिन यूज़र को प्रोडक्ट चाहिए वैल्यू फॉर मनी, प्रोडक्ट चाहिए क्वालिटी वाला, Branded और Non Branded products में आप परचेजिंग के टाइम थोड़ा से कुछ छोटे-छोटे पॉइंट्स को ख्याल करके आप बहुत सारे पैसे बचा सकते हैं। परचेजिंग के टाइम आप ये देखें कि Branded product जो है उसका सब्स्टिट्यूट क्या अवेलेबल है। Branded प्रोडक्ट्स का सब्स्टिट्यूट, हर प्रोडक्ट का सब्स्टिट्यूट अवेलेबल होता है, मतलब सेकेंड ऑप्शन अवेलेबल होता है। तो आप ब्रांड Branded प्रोडक्ट्स में जा सकते हैं अगर आपका पॉकेट अलाउ कर रहा है, अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो आप Branded प्रोडक्ट्स ले सकते हैं। जो अफोर्ड नहीं कर सकते हैं वो सेकेंड बेस्ट प्रोडक्ट परचेस कर सकते हैं, जो Branded के बराबर ही उसकी क्वालिटी होती है और उसमें बहुत ज़्यादा टेक्निकल चीज़ें नहीं होती है। लेकिन वहाँ परचेजिंग करते टाइम आपको तीन चीज़ों का ख्याल करना है। तीन चीज़ों का परचेजिंग करने के टाइम तीन चीज़ों का ख्याल करना है कि जो Non Branded product है उसमें आप तीन चीज़ ज़रूर देखें। पहला चीज़ कि वो कितना अच्छा क्वालिटी देखने में लगता है। आप जब समझिए उस प्रोडक्ट को कि वो प्रोडक्ट कितना क्वालिटी वाला प्रोडक्ट है। दूसरा पॉइंट ये है कि वो पर्टिकुलर सेलर आपको कितने साल की गारंटी वारंटी कवर कर रहा है। और तीसरा पॉइंट ये है कि वो वैल्यू फॉर मनी है कि नहीं। इवन कि इन सारे तीनों स्टेप्स को आप चाहें Branded प्रोडक्ट को समझने के लिए भी इन तीनों इन तीनों पॉइंट्स को आप देख सकते हैं, क्योंकि बहुत सारी ऐसी कंपनियां हैं कि उनके कुछ प्रोडक्ट्स अच्छे हैं, बाकी प्रोडक्ट्स सिर्फ नाम पे बिक रहा है। तो वहाँ पे आप देखें वहाँ कि वो प्रोडक्ट अच्छे क्वालिटी का है कि नहीं, ड्यूरेबल है कि नहीं, वारंटी गारंटी इसमें कितना कवर हो रहा है और, और वो वैल्यू फॉर मनी है कि नहीं, क्योंकि Branded प्रोडक्ट्स भी लो क्वालिटी के होते हैं और ओवर प्राइस किया होता है। तो इस वीडियो के ज़रिए मैं छोटा सा message shopkeeper, carpenter, interior designers या जो आ, लोग हैं, जो लोग इस इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं, जो कि बहुत सारे रियल एस्टेट एजेंट्स हैं जो कि कंस्ट्रक्शन का काम भी करवाते हैं, इंटीरियर्स के काम भी करवाते हैं, तो सबके लिए एक छोटा सा मैसेज है कि आप अपने इंड कंज्यूमर को, इंड कस्टमर को करेक्ट मैसेज पास करें। इससे क्या होगा, आपका ट्रस्ट बिल्ड होगा और लॉन्ग टाइम एसोसिएशन के आपके चांसेस ज़्यादा रहेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। मेरे वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you, thanks for watching this channel.